IND versus SA World Cup ODI thirty seventh match, India versus South Africa World Cup ODI match जो कि खेले जाने वाला है। गाइस क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 का ये थर्टी सेवंथ मैच है जो कि खेला जाएगा आईएनडी वर्सेस एसए के बीच, मतलब India और साउथ अफ्रीका के बीच गाइस ये वाला मैच होने वाला है। और आप कह सकते हैं गाइस इस क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 का सबसे बड़ा महामुकाबला है ये, क्योंकि एक टीम गाइस टेबल पे रैंक वन पर है और एक टीम रैंक टू पर है और काफी अच्छा फाइट गाइस इस वाले मैच में देखने को मिलने वाला है। अगर India की बात करूं तो गाइस उनके लगभग सभी प्लेयर्स फॉर्म में है, चाहे विराट कोहली की बात करें, शुभमन गिल की करें, रोहित शर्मा की करें, और लास्ट मैच में तो श्रेयस अय्यर भी फॉर्म में आ चुके हैं। और बॉलिंग यूनिट तो India की इतनी ज्यादा फॉर्म में है, चाहे बुमराह हो, सिराज हो, कुलदीप यादव हो और अपने सबके प्यारे मोहम्मद शमी हो। वहीं अगर साउथ अफ्रीका की बात करूं तो उनके प्लेयर्स भी गाइस काफी अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं। तो गाइस आज के मैच में जो अपने को बेस्ट 11 सेलेक्ट करने हैं दोनों ही टीमों में से, बड़ा कंफ्यूजन होने वाला है भाई वो बेस्ट 11 कौन होंगे, क्योंकि इतने सारे प्लेयर हैं और सभी अच्छी फॉर्म में है। तो इनमें से गाइस जो बेस्ट 11 का सिलेक्शन होगा गाइस उसके लिए मैं आप लोगों के लिए एक शानदार डेटा लेके आया हूं, जिसमें आपको बताऊंगा जब India और साउथ अफ्रीका के बीच मैच होता है तब कौन-कौन से प्लेयर परफॉर्मेंस देते हैं और जिस वेन्यू पर यह मैच है उस वेन्यू पर उसकी पिच रिपोर्ट कैसी होने वाली है, क्या इस वाले पिच पे स्पिनर्स को मदद है या फिर फास्ट बॉलर्स को या फिर बैट्समैन को। साथ में गाइस आज के मैच की जो ग्रैंड लीग लगी हुई है वो भी काफी मेगा होने वाली है और उस ग्रैंड लीग में अगर आपको रैंक वन लानी है तो भाई उन प्लेयर्स का सिलेक्शन करना होगा जिनको कम लोगों ने सेलेक्ट कर रखा है। तो गाइज आपके लिए इतनी अच्छी इंफॉर्मेशन लेके आऊं, अगर आपने इस वीडियो को स्टार्टिंग से लास्ट तक पूरा देख लिया ना भाई, स्मॉल लीग तो इजीली विन हो जाएगी, साथ में ग्रैंड लीग में भी आज आपकी अच्छी रैंक आएगी। इसलिए कहता हूं आज का जो मैच है वो जैकपॉट मैच है। तो गाइज आप सभी भाइयों का sure expert support YouTube channel पे मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं और आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप इस यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए हैं या फिर आप पहले भी आ चुके हैं, बट अगर आपने अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाइए बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल प्रेस करिए, क्योंकि गाइस वीडियो सभी बनाते हैं बट क्वालिटी के साथ अगर एक्सपर्टाइज इंफॉर्मेशन चाहिए तो बिल्कुल आप सही चैनल पे आए हो। साथ में गाइज इस वाले वीडियो में आप बिल्कुल फ्री में खेल कर भी विनिंग कर सकते हो, वो कैसे करोगे वो भी मैं आगे वीडियो में बताने वाला हूं। तो India की विनिंग के लिए गाइज एक लाइक कर देना, अगर आप चाहते हो India इस वाले वर्ल्ड कप को विन करे तो एक लाइक जरूर करना, क्योंकि मैं बिल्कुल चाहता हूं और मैंने ऑलरेडी कर दिया है। आप भी सपोर्ट दिखाइए, वीडियो पे लाइक करना और पूरा वीडियो लास्ट तक देखना।
तो IND versus SA cricket world cup 2023 का ये है थर्टी सेवंथ मैच, जो कि खेला जाएगा गाइस वर्ल्ड के दूसरे सबसे बड़े ग्राउंड, या फिर आप कह सकते हैं वर्ल्ड के नहीं तो India के दूसरे सबसे बड़े ग्राउंड ईडन गार्डन कोलकाता में। और ये ईडन गार्डन कोलकाता की पिच गाइस कैसी होने वाली है वो अपन एक बार देखते हैं। गाइस ईडन गार्डन कोलकाता में है ना ओडीआई के बहुत सारे मैचेस हो चुके हैं ऑलरेडी। आपको बता दूं टोटल 32 मैच यहां पे खेले जा चुके हैं और इन 32 मैचों में अगर आप देखोगे ना, बैटिंग फर्स्ट करने वाली team ने 19 मैच जीते हैं और सेकंड करने वाली ने 13, और एवरेज स्कोर की बात करोगे तो 185। मतलब यहाँ पे गई जो team टॉस जीतेगी मेरे हिसाब से पहले बैटिंग करेगी और यहाँ पे रन बनाना उतना आसान होता नहीं है, थोड़ा सा यहाँ पे है ना बॉलर्स को मदद मिलती है। साथ में आपको बता दूं IND versus SA मतलब India और साउथ अफ्रीका के बीच लास्ट पांच सालों में टोटल तेरह मैच खेले गए, जिसमें से India ने आठ, अफ्रीका ने पांच मैच विन किए। तो आज का मैच गाइज हाई प्रेशर होने वाला है क्योंकि अफ्रीका भी अच्छी फॉर्म में। इसके अलावा गाइज इस कोलकाता के इस वेन्यू पर जो लास्ट पांच मैच खेले गए ना, उसमें स्पिनर्स ने ज्यादा विकेट्स लिए या फिर फास्ट बॉलर्स ने। तो गाइज मैंने डेटा निकलवाया, उसमें मैंने देखा यहाँ पे टोटल 78 विकेट्स गिरे लास्ट पांच मैचों में, जिसमें से फास्ट बॉलर्स को मिले 49 और स्पिनर्स को मिले 29। मतलब आप कह सकते हैं इस वाले पिच पे फास्ट बॉलर्स इफेक्टिव रहते हैं और साथ में जैसे जैसे मैच आगे बढ़ता है स्पिनर्स भी इफेक्टिव हो जाते हैं, खास तौर से सेकंड इनिंग में। तो आज के मैच में कुलदीप यादव, केशव महाराज और बॉलर्स में से किसको सिलेक्ट करें, बड़ा कंफ्यूजन है। अभी सब बताऊंगा, एक एक चीज क्लियर करूंगा। बस आपने अभी तक वीडियो पे लाइक नहीं किया है ना, एक लाइक आप जरूर से कर देना। गाइज इसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 में अभी रिसेंटली दो मैच खेले गए हैं इसी वेन्यू पर, कोलकाता के ईडन गार्डन में। एक मैच हुआ 28 अक्टूबर 2023 को नीदरलैंड और बांग्लादेश के बीच। नीदरलैंड भाई दो सौ उनतीस रन पे ऑल आउट हो गया और बांग्लादेश फिर आया 142 रन पे ऑल आउट हो गया। तो आप देखिए कितना लो स्कोरिंग मैच रहा ये वाला। इसके बाद यहाँ पे दोबारा मैच हुआ इकतीस अक्टूबर को बांग्लादेश और पाकिस्तान के बीच। बांग्लादेश 204 रन पे ऑल आउट हो गया और पाकिस्तान 205 बना के मैच को विन कर लिया। मतलब आप एक चीज तो आइडिया लग रहा है कि चार इनिंग में से तीन इनिंग ऐसी रही है जिसमें यहाँ पे टोटल विकेट्स गिरे। तो बॉलर्स इंपॉर्टेंट होंगे, बट बैट्समैन भी गाइज आज के मैच के लिए चाहिए क्वालिटी बैट्समैन। अब कौन से रखने हैं, किसको रखना है, अभी सब बताऊंगा। और एक प्लेयर गाइज आपने ऐसा रख रखा है जो लगभग सभी ने रख रखा है, बट वो आज के मैच में शायद परफॉर्मेंस ना दे। वो भी कौन होगा, क्या फाइनल team बनेगी, किसको कप्तान वाइस कप्तान बनाना है, सब अभी अपन देखने वाले हैं।
और भाई एक काम जरूर कर लेना, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है गाइज, इस क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 में मेरे यूजर्स बहुत अच्छी विनिंग कर रहे हैं और उनके विनिंग करने का सबसे बड़ा रीजन पता है क्या है? उसने मेरा Telegram channel sure expert support join कर रखा है। अगर आपने नहीं कर रखा तो भाई इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में comment सेक्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दिखेगा श्योर Expert Support के नाम से, बस उस पर क्लिक करना है और टेलीग्राम पे आप आ जाओगे। वहां पर आपको हर मैच का बिल्कुल फ्री अपडेट मिलेगा और बिल्कुल ज्वाइन करना है क्योंकि विनिंग team आती है गाइज वहां पे। कैसे करना है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप जाओगे, आपको दिखेगा join Telegram for free team, उसके नीचे लिंक होगा नीले कलर का ब्लिंक करता हुआ, क्लिक करना है और आप आ जाओगे, या फिर comment सेक्शन में टॉप पे पिन किया हुआ है वहां से भी, पर जरूर ज्वाइन कर लेना गाइस, बिल्कुल फ्री में होगा। और आज के मैच की जैकपॉट team आने वाली है, जरूर से ज्वाइन कर लेना, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। इसके अलावा गाइस India और साउथ अफ्रीका जैसा बड़ा मैच हो और ग्रैंड लीग ना खेले ऐसा हो ही नहीं सकता। तो गाइज आज के मैच में अगर ग्रैंड लीग आपको खेलनी है तो मैं आपको एक ही ऐप सजेस्ट करूंगा जिसका नाम है My11Circle app. My11Circle app पे गाइज अगर आप ग्रैंड लीग खेलोगे और अगर आपकी रैंक वन आ गई ना भाई, आपको एक करोड़ रुपए मिलेगा फर्स्ट प्राइज में। और वो ग्रैंड लीग है ना आम लोगों के लिए फोर्टी नाइन रुपीज की है, बट अगर आप मेरे यूजर्स हो और मेरे लिंक से जाके डाउनलोड करोगे ऐप को, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में comment में सबसे ऊपर My11Circle app का ही लिंक है, वहां से जाके ऐप को डाउनलोड करोगे, India और साउथ अफ्रीका का मैच ओपन करोगे, आपको एक घंटे के लिए फोर्टी नाइन रुपीज की ग्रैंड लीग दिखेगी केवल एक रुपए में। मतलब आप एक रुपए में गाइज मेगा कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो। और जहां पे आपकी रैंक वन आ गई ना भाई, आप देखोगे गाइज वहां पे आपकी रैंक वन आ गई तो आपको ये अमाउंट मिलेगा एक करोड़ रुपए फर्स्ट प्राइज। तो भाई मौका छोड़ना नहीं है, मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा कौन से प्लेयर्स को रखना है, कैसे team बनानी है, पर ग्रैंड लीग जरूर खेलनी है। My11Circle app पे एक टॉफी कम खा लेना। इसके अलावा मेरे लिंक से डाउनलोड करोगे तो पंद्रह सौ रुपए का फ्री बोनस और फर्स्ट डिपॉजिट पर ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश। तो जाइए My11Circle app पे साइन अप करिए, डाउनलोड करिए, खेलिए शानदार और लाजवाब एप्लीकेशन पे। बट इस ऐप पे गाइस थोड़ा सा वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपने रिस्क पर खेले, संभल के खेले। अब गाइस India और साउथ अफ्रीका के इस मैच में क्या प्लेइंग इलेवन बनने वाली है और ऐसे कौन से बैट्समैन है, ऐसे कौन से बॉलर है और ऐसा कौन सा ऑलराउंडर है जिसको अपन पिक करेंगे, कौन सा प्लेयर डिफरेंशियल होगा, कौन सा बॉलर कितने ओवर्स कराएगा, कप्तान वाइस कप्तान किसको बनाना है, क्या प्लेयर बैटल होगी, क्या फाइनल team होगी, हर चीज गाइज अब मैं बताऊंगा, एक एक सेक्शन वाइज बताऊंगा, पूरा वीडियो देख लेना, फ्री गिव अवे भी आएगा, नजरें बना के रखना। अभी भी गाइज आपने India को सपोर्ट नहीं किया है तो कर देना लाइक करके, आपसे रिक्वेस्ट है।
India की प्लेइंग इलेवन की बात करूं तो India के कप्तान हिटमैन रोहित शर्मा के साथ आएंगे शुभमन गिल ओपनिंग पर। नंबर तीन पर आएंगे India के रन मशीन विराट कोहली, फिर आएंगे श्रेयस अय्यर जिसने अपने को लास्ट मैच विन करा के दिया था, बहुत ही अच्छी बैटिंग की। क्या आज के मैच में भी ये परफॉर्मेंस देखेंगे देंगे, देखने वाली बात है। इसके बाद केएल राहुल, सूर्य कुमार यादव, रविंद्र जडेजा, मोहम्मद शमी, बुमराह, कुलदीप यादव, सिराज। बॉलिंग तो गाइस आप देख ही चुके श्रीलंका के अगेंस्ट India की कितनी जबरदस्त है। अफ्रीका, साउथ अफ्रीका की मैं बात करूं तो टेम्बा बयूमा, छोटा पैकेट बड़ा धमाका, जो कि team के कप्तान है। ऐसी खतरनाक team के कप्तान भाई ये है, सैल्यूट है team को। इसके बाद क्विंटन डिकॉक आएंगे ओपनिंग पर। इसके बाद डसन नंबर तीन पर, डेविड मिलर, हेनरिच क्लासन, फिर मकराम आएंगे, मैक्रो जॉनसन, जीसी कोइस, केशव महाराज, लुंगी एनजीडी, रबाड़ा। अब देखिए ये team है ना, बॉलर्स में एक दो चेंज करती रहती है, कभी एनजीडी को खिलाती है, कभी टीजेड शामसी को खिलाती है, कभी लिजार्ड विलियम्स को खिलाती है। अब आज का पिच मुझे लग रहा है थोड़ा पेसर्स को एक्स्ट्रा हेल्प कर सकता है, तो मेरे को लग रहा है एनजीडी ही खेलेंगे, शायद टीजेड शामसी को ना खिलाए। फिर भी कोई अपडेट आएगा आपको टेलीग्राम पे मिल ही जाएगा, डिस्क्रिप्शन के लिंक से आप ज्वाइन करके रख लेना। अब गाइस IND versus SA के इस मैच में भाई सबसे पहला सेक्शन आता है विकेट कीपर का, कि विकेट कीपर सेक्शन में आज के मैच के लिए कौन बेस्ट पिक है। अगर India की तरफ से बात करूं तो नाम आता है केएल राहुल, मिडिल ऑर्डर का बैट्समैन है, नंबर पांच पे खेलेगा, फॉर्म बहुत अच्छी चल रही है, बट जब ये साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट खेलता है थोड़ा सा फॉर्म खराब हो जाता है। चार मैच में 102 रन ही बनाए, 25 के एवरेज। इस वेन्यू पर दो मैच खेला हुआ है, 75 रन, लास्ट तीन मैचों में 21, उनतालीस, 27। तो अगर आप ओवरऑल देखोगे ना समरी को, मुझे ऐसा लग रहा है 20 से 30 रन का कंट्रीब्यूशन दे सकता है, उससे ज्यादा थोड़ा एक्सपेक्टेशन कम है अगर आप रिकॉर्ड वाइज जाते हो, ये चीज थोड़ी देख लेना। साउथ अफ्रीका की तरफ से क्विंटन डिकॉक जो कि ओपन करेगा और फॉर्म भी बहुत अच्छी है, और सबसे बड़ी बात India के अगेंस्ट खेलना पसंद करता है। आईएनडी के अगेंस्ट 19 मैच खेले, 1072 रन, छप्पन का एवरेज, लास्ट तीन मैचों में 114, 24, 174, मतलब तीन मैचों में भाई दो सेंचुरी है, 114, 174। हेनरिच क्लासन की बात करूं भाई, थोड़ा सा लास्ट दो मैचों से फॉर्म खराब हुई है, 15 और 12। अब इसके कारण पता है क्या होगा, कई लोग ड्रॉप करेंगे, बट आपको बता दूं जब ये India के अगेंस्ट खेलता है ना बहुत अच्छा खेलता है। आप देखिए आईएनडी के अगेंस्ट एवरेज सात मैच 248 रन, 50 का एवरेज है, तो बहुत ही अच्छा है। तो आज के मैच के लिए गाइस किसको पिक करें, मेरे हिसाब से आपको अफ्रीका के दोनों विकेट कीपर बैटर को रखना चाहिए। क्विंटन डीकॉक भी भाई इंपॉर्टेंट बनेगा और क्लासन मुझे ऐसा लगता है India के अगेंस्ट काफी अच्छा करता है, रख लेना। केएल राहुल को गाइज मैं रखूंगा या नहीं रखूंगा अभी बता दूंगा आपको आगे, क्योंकि अभी दो प्लेयर सेलेक्ट किए हैं, नौ प्लेयर बाकी है। अगर उन नौ प्लेयर्स में कोई प्लेयर ऐसा लगेगा कि भाई उसकी जगह केएल राहुल को रखना चाहिए तो अपन डेफिनेटली रख के चलेंगे। यहाँ पे गाइज मैं बात करूं India की बैटिंग सेक्शन की कि India की तरफ से आज के मैच में बैट्समैन को किसको पिक करें। अब बैटिंग सेक्शन की बात आती है तो सबसे पहला नाम आता है India team के कप्तान रोहित शर्मा हिटमैन का। ओपन करेगा भाई, कोलकाता के इस वेन्यू पर है ना खेलना पसंद करता है। जब वानखेड़े स्टेडियम में मैच हुआ था तो मैंने क्या बोला था, मत रखना नहीं चलता, बट अब कोलकाता के ईडन गार्डन का नाम आता है तो यहाँ पे इसका एवरेज आप देखिए, तीन मैच खेले 288 रन, 96 का एवरेज है भाई, लगभग 100 का। और लास्ट तीन मैचों में लास्ट मैच में फ्लॉप हुआ है, बाकी 87, 46 और अफ्रीका के अगेंस्ट 33 का एवरेज है, काफी अच्छा पिक है। इसके अलावा शुभमन गिल की बात करें भाई, ओपन करेगा साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट तीन मैच 80 रन, लास्ट मैच में 92 बना के आ रहा है, श्रीलंका के अगेंस्ट फॉर्म अच्छी है। और India के सूर्य कुमार यादव मुझे उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट पिक नहीं लग रहा क्योंकि मिडिल ऑर्डर में आएगा, आप ग्रैंड लीग में रख लेना, एसएल के लिए उतना अच्छा पिक नहीं है। इसके अलावा विराट कोहली का नाम आता है, ये तो रन मशीन है भाई, नंबर तीन पे खेलता है, कोई सी भी team के अगेंस्ट एवरेज देख लेना, हर के अगेंस्ट अच्छा है। अफ्रीका के अगेंस्ट 61 का एवरेज है, इस वेन्यू पर 47 का, लास्ट मैच में 88, 95। और श्रेयस अय्यर भी गाइज आपको बता दूं नंबर चार पे खेलेगा। रोहित आपको केएल राहुल से ज्यादा बेटर पिक है श्रेयस अय्यर। आप देखिए लास्ट मैच में भी 82 बना के आ रहा है और 49 का एवरेज है अफ्रीका के अगेंस्ट। तो यहाँ पे गाइज आज के मैच के लिए ना तीन बैट्समैन काफी अच्छे हैं। पहला रोहित शर्मा काफी इंपॉर्टेंट, इसके बाद विराट कोहली काफी इंपॉर्टेंट और शुभमन गिल या फिर श्रेयस अय्यर। इसमें से गाइस कोई एक प्लेयर अपन लेके चलेंगे क्योंकि आज के मैच में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया दोनों टीमें गाइस फॉर्म वाली प्लेयर है, टीमें है, इसलिए हर प्लेयर फॉर्म में है, team का सिलेक्शन बहुत ध्यान से करना है। बट अभी के लिए मैं आपको बोलूंगा विराट कोहली रोहित शर्मा को तो रख ही लेना, शुभमन गिल और श्रेयस अय्यर का क्या करना है अभी अपन आगे देखने वाले हैं। यहाँ पे गाइस बात करें साउथ अफ्रीका की बैटिंग सेक्शन की कि साउथ अफ्रीका की तरफ से आज के मैच में किसको पिक करें, क्योंकि डसन इनका लास्ट मैच में डस के आ रहा है, काफी अच्छी बैटिंग की थी इसने, 133 रन बनाए थे। India के अगेंस्ट भी खेलना पसंद करता है, चार मैच 240 रन, अप्रॉक्स 60 का एवरेज।
और नंबर तीन पे खेलता है, बहुत अच्छा बैट्समैन है। टेम्बा बयूमा ओपन करेगा। ये प्लेयर गाइस मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं फंसेगा बुमराह और सिराज के अगेंस्ट या शमी के अगेंस्ट, क्योंकि थोड़ा सा इसके साथ दिक्कत है, 20-22 रन बनाता है, फिर उसके बाद गलत शॉट खेल के आउट हो जाता है। बाकी India के अगेंस्ट एवरेज अच्छा है, 40 का है, अच्छा खेलता है। और मिलर की बात करें, नंबर चार पे खेलेगा, लास्ट तीन मैचों में 53, 29, 34 और हेड टू हेड रिकॉर्ड आपके सामने है 27 का एवरेज। यहाँ पे गाइस अभी के लिए अगर आप देखोगे ना तो एक बैट्समैन निकल के आ रहा है डसन, जो बहुत अच्छा पिक है, बट इसको मोस्टली लोग लेके आएँगे। अब आपके लिए डिफरेंशियल क्या होगा as a grand league mega contest में, तो वहाँ पे आप टेम्बा बयूमा के साथ रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि अगर आप इसका ओवरऑल एवरेज देखोगे ना India के अगेंस्ट तो लगभग 40 का है, तो मुझे लग रहा है अच्छा कर सकता है। तो ग्रैंड लीग खेलने वाले जरूर बयूमा के साथ जाए, बाकी आपके लिए डसन अच्छा पिक है और मिलर को भी आप लेना चाहो तो रख सकते हो। आज के मैच में भाई बॉलर्स को ध्यान से सेलेक्ट कर लेना, कौन सा बॉलर रखना है अभी अपन बात करेंगे। ऑलराउंडर सेक्शन में देखिए India की तरफ से एकमात्र ऑलराउंडर है जिसका नाम है रविंद्र जडेजा, और ये प्लेयर ऐसा है कि ऐसा भी पिच हो विकेट निकालना जानता है। अफ्रीका के अगेंस्ट नौ मैच दस विकेट, लास्ट मैच में पैंतीस रन एक विकेट, आठ रन एक विकेट <clears throat> और उनतालीस रन। मतलब अगर आप देखोगे ना <clears throat> लगभग हर मैच में इसने रन बनाया है और विकेट भी निकाला है। और मुझे ऐसा लग रहा है ये वाला मैच काफी क्लोज हो सकता है, ये इतना इजीली होगा नहीं India विन करेगा, क्लोज फाइट हो सकती है। तो जडेजा का भी रोल इंपॉर्टेंट होगा एज ए बैट्समैन, <clears throat> तो जडेजा को आप जरूर रखना एज ए बॉलर और एज ए बैट्समैन, दोनों साइड से पॉइंट आपको दे सकता है। और यहाँ पे गाइज मैं बात करूँ अगर साउथ अफ्रीका के ऑलराउंडर्स में, तो यहाँ पे दो नाम है, एडन मकराम और मैक्रो जेंसन। <clears throat> मकराम की बात करें India के अगेंस्ट 25 का एवरेज, लास्ट मैच में 6, उससे पहले 91 और 60। और इसके अलावा अगर मैक्रो जेंसन की बात करूं, भाई फास्ट बॉलर है और इस क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 का सबसे बेस्ट बॉलर में अच्छा आता है गाइज, ये भी काफी अच्छा कर रहा है। जैसे India की तरफ से शमी, बुमराह, सिराज कर रहे हैं, वैसे इनकी तरफ से जैनसन। लास्ट मैच में तीन, उससे पहले तीन, उससे पहले दो, अब तक आठ विकेट। बट India के अगेंस्ट इसको अभी तक एक भी विकेट मिला नहीं है, वो थोड़ा सा वीकनेस है। बट फिर भी गाइज मैं आपको बोलूंगा मकराम और जैनसन को रख लेना, अच्छे प्लेयर है, बैटिंग भी कर सकते हैं, बॉलिंग भी कर सकते हैं और मकराम भी पार्ट टाइम बॉलिंग कर सकता है। अब क्या India का कोई बॉलर है जिसके अगेंस्ट में स्ट्रगल करता है? अभी प्लेयर बैटल देखेंगे जिससे अपने को पता लग जाएगा। यहाँ पे गाइस मैं बात करूं India की बॉलिंग सिलेक्शन की, अब India के लगभग सभी बॉलर अच्छी फॉर्म में। सिराज की बात करें, अफ्रीका के अगेंस्ट तीन मैच पांच विकेट, इस वेन्यू पर तीन विकेट, लास्ट मैच में तीन विकेट। कुलदीप यादव का रिकॉर्ड बहुत अच्छा है। आज सिराज के कंपैरिजन में कुलदीप यादव एक बढ़िया पिक हो सकते हैं, क्योंकि अफ्रीका के अगेंस्ट आप देखिए दस मैच चौबीस विकेट, और जिस वेन्यू पर यह मैच है ईडन गार्डन में दो मैच खेला हुआ है छह विकेट, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला, उससे पहले दो दो विकेट। इसके अलावा बुमराह ये तो भाई हर मैच में खतरनाक फॉर्म में चल रहा है। अफ्रीका के अगेंस्ट 11 मैच 17 विकेट। और शमी की बात करें भाई क्या फॉर्म चल रही है, जबरदस्त। अफ्रीका के अगेंस्ट चार मैच 11 विकेट, लास्ट तीन मैचों में अब तक 14 विकेट। अब यहाँ पे गाइस बड़ा कंफ्यूजन हो गया क्योंकि चारों के चारों प्लेयर अच्छी फॉर्म में और अफ्रीका के अगेंस्ट चारों का रिकॉर्ड ही अच्छा है। तो अब इसमें से किसको लेके आएंगे अभी अपन देखेंगे भाई, फाइनल team बनाते समय किसको लेके आना है। यहाँ पे साउथ अफ्रीका की बॉलिंग सिलेक्शन में बात करें तो पहला नाम है रबाडा, जो कि India के अगेंस्ट 14 मैच 20 विकेट है, मतलब India का बहुत ज्यादा परेशान करता है। केशव महाराज का रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है, देखिए India के अगेंस्ट पांच मैच में केवल चार ही विकेट है। तो लास्ट मैच के बेस पे मत रख लेना कि भाई लास्ट मैच में अच्छा किया था इसलिए इसको अब रख लेते हैं। इसके अलावा ग्रेड कोइजी की बात करें, हर मैच में विकेट ले रहा है भाई, सात विकेट, और लुंगी एनजीडी नौ मैच सत्रह विकेट। तो इसलिए कह रहा हूं आज के मैच में बॉलर्स ध्यान से सेलेक्ट करने। अगर आप ओवरऑल देखोगे अभी इसमें तो रबाडा, ग्रेड और लुंगी एनजीडी ये तीन बढ़िया पिक निकल के आ रहे हैं। अब इनमें से अपन किसको रखेंगे अभी अपन यहाँ पे देखने वाले। अब ये गाइस थोड़ी सी प्लेयर बैटल है, जब India और साउथ अफ्रीका जब आपस में खेलता है, जब कुछ प्लेयर्स है जो इनके कुछ बॉलर्स के अगेंस्ट में स्ट्रगल करते हैं, चाहे India के हो या साउथ अफ्रीका के हो, उसके बेस पर अपन कोई ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग में बड़ा प्लेयर ड्रॉप कर सकते हैं। एक बड़े प्लेयर को ड्रॉप करने के लिए भाई कोई ना कोई बेस होना चाहिए जिसके बेस पर करे। तो यहाँ पे रोहित शर्मा अगर आप देखोगे एनजीडी के अगेंस्ट में बहुत ज्यादा स्ट्रगल करता है, 20 बॉलों पे दो बार आउट कर चुका है लुंगी एनजीडी ने, रबाडा ने यहाँ पे चार बार। तो मुझे ऐसा लगता है कि हो भी सकता है कि रोहित शर्मा जल्दी आउट हो जाए स्टार्टिंग ओवर्स में, तो वो थोड़ा सा आप देख लेना, मिडिल ऑर्डर के बैट्समैन इंपॉर्टेंट बनेंगे India के। विराट कोहली को भी महाराज और रबाडा यहाँ पे दो बार आउट कर चुके हैं। और इसके अलावा शुभमन गिल को आप देखिए रबाडा कितना ज्यादा परेशान करता है, 11 बॉलों पे 10 रन दिए, दो बार आउट कर चुका है। तो गिल भी गाइस, गिल और रोहित शर्मा दोनों रिस्की प्लेयर लग रहे हैं। श्रेयस अय्यर को एनजीडी यहाँ पे चार बार आउट कर चुके हैं, क्विंटन डिकॉक को बुमराह यहाँ पे दो बार, और हेनरिच क्लासन, मिलर और यहाँ पे एडन मकराम। क्या India इस वाले मैच में कोई चेंज करेगा? मुझे नहीं लगता। हो सकता है हार्दिक पांड्या, मैंने आपको बताया था वो सीधे सेमीफाइनल में कमबैक कर सकते हैं India team में, बाकी मुझे नहीं लगता यहाँ पे कोई भी चेंज होने वाला है। साउथ अफ्रीका की तरफ से कोई चेंज होगा? देखिए मेरे हिसाब से तो रीजा हेंड्रिक्स खेलने चाहिए, बाकी ये बयूमा ही खेलेंगे जो कि team के कप्तान है, छोटा पैकेट बड़ा धमाका। बाकी या फिर टीजेड शामसी को team खिला सकती है, बाकी कोई चेंज नहीं होगा। अब गाइस सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है कि भाई आज के मैच में कौन सा बॉलर कितने ओवर्स करेगा, पावर प्ले और डेथ में कौन करेगा, और फिर फाइनल टीम अपन देखेंगे, फ्री गिव अवे देखेंगे, कप्तान वाइस कप्तान का सिलेक्शन देखेंगे। India की तरफ से देखिए बुमराह, शमी और सिराज, इनके 30 ओवर पक्के हैं, बाकी 10-10 ओवर कुलदीप यादव और जडेजा। तो India प्योर पांच बॉलर्स के साथ उतर रहा है और पांचों को बॉलिंग मिल जाएगी। डेथ में आएंगे सिराज और बुमराह। अफ्री-, साउथ अफ्रीका की तरफ से रबाडा, ग्रेड, मैक्रो जेनसन, ये लुंगी एनजीडी, ये 40 ओवर कराएंगे। बाकी के जो 20 ओवर, 10 ओवर बचेंगे वो महाराज और मकराम के बीच बटेंगे। मकराम हो सकता है बॉलिंग ना भी कराए। डेथ में आएंगे रबाडा, मैक्रो जेनसन और ग्रेड। अब गाइस मैं आपको आज के मैच की फाइनल टीम दिखाने जा रहा हूं, team of today match. But इस वाली टीम में भाई एक भी प्लेयर का मैंने चेंज कर दिया ना, क्योंकि अगर आप देखोगे ना मैंने टोटल 10 प्लेयर सेलेक्ट करे हुए हैं यहाँ पे, 3 बैट्समैन, एक विकेट कीपर, 3 ऑलराउंडर और 3 बॉलर। तो एक प्लेयर जो फाइनल सिलेक्शन होगा ना वो मैं मेरे टेलीग्राम पे ही दूंगा, क्योंकि वो टॉस के बाद ही बता पाऊंगा किसको रखूंगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में comment में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दिखेगा, join Telegram for free team, उसके नीचे लिंक होगा, जाके ज्वाइन कर लेना। दूसरा गाइज मेरा high investment My11Circle app पे रहेगा, क्योंकि यहाँ पे कंपटीशन कम है, एक रुपए में आप ग्रैंड लीग ज्वाइन कर सकते हो और अच्छी विनिंग कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक है, ज्वाइन कर लेना। क्या टीम बनाई है ध्यान से देखिए। विकेट कीपर में क्विंटन डीकॉक, यहाँ पे क्लासन का ऑप्शन है। अब क्लासन पे डिसीजन गाइज मैं लास्ट मोमेंट पे ही लूंगा, 11वें प्लेयर पे। यहाँ पे विराट कोहली, रोहित शर्मा और रॉसी वैन डसन। यहाँ पे ऑप्शन श्रेयस अय्यर का भी है, क्योंकि अय्यर का रिकॉर्ड अच्छा है गाइज अफ्रीका के अगेंस्ट। ऑलराउंडर में मैक्रो जेनसन, रविंद्र जडेजा, एडन मकराम। यहाँ पे रखा है मोहम्मद शमी, बुमराह और गिराल्ड। अब यहाँ पे दो ऑप्शन है, कुलदीप यादव और रबाडा। तो मेरे पास गाइस देखिए अभी भी 4 चॉइस है और मुझे एक प्लेयर सेलेक्ट करना है इन 4 में से, जिसमें क्लासन भी है, श्रेयस अय्यर भी है, रबाडा या कुलदीप यादव भी है। अब इन 4 में से भाई मैं एक किसको रखूंगा, चारों बैटर है, किसकी जगह रखूंगा तो मैं टॉस के बाद अपने टेलीग्राम पे बताऊंगा, वहां पे आप एक्टिव रहना, वहां पे आपको अपडेट मिलेगा। अब इनमें से कप्तान वाइस कप्तान किसको बनाना है, उससे पहले गाइस My11Circle app पे फोर्टी नाइन रुपीज की ग्रैंड लीग नए यूजर्स को केवल एक रुपए में दिखेगी, और वो भी केवल एक घंटे के लिए। जैसे आप ऐप को डाउनलोड करोगे, डाउनलोड करने से एक घंटे के अंदर अंदर आपको ये ज्वाइन करना है, जल्दी से जाके ज्वाइन कर लेना सभी भाई। कप्तान और वाइस कप्तान के लिए आज के मैच में देखिए चॉइस की बात करें तो विराट कोहली अच्छे चॉइस है, डसन है, क्विंटन डीकॉक है, मैक्रो जेनसन है, बट मैं फाइनली किसको बनाऊंगा वो आपको टॉस के टाइम पे पता लग जाएगा टेलीग्राम चैनल पे। तो IND versus SA cricket world cup 2023 37 match detail preview guys यहीं खत्म होता है।
और गाइज आज के मैच का फ्री गिव अवे का क्वेश्चन है कि India और साउथ अफ्रीका के इस हाई प्रेशर वाले मैच में कौन सा प्लेयर है जो मैन ऑफ द मैच रहने वाला है। आंसर आप comment सेक्शन में जाके देना। आंसर देते समय लिखना है IND vs SA, जो भी आंसर है जाके दे देना। और साथ में वीडियो पे लाइक, चैनल सब्सक्राइब कर लेना। गाइज मेरा वीडियो फुल इन्फॉर्मेटिव था, एजुकेशन पर्पस से था, और आप लोगों ने इस वीडियो को इतना टाइम दिया, प्यार दिया, उसके लिए आप सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद।